हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारहीनता के बारे में, Weightlessness के बारे में। क्या होती है बच्चों भारहीनता? भारहीनता एक विशेष स्थिति है, उस स्थिति में इंसान या कोई भी वस्तु है वो अपना भार महसूस ही नहीं करती है। आपने देखा होगा कि अंतरिक्ष में Satellite के अंदर कोई भी जो व्यक्ति जाते हैं बच्चों अंतरिक्ष के अंदर, तो वो क्या करते हैं, उस उपग्रह के अंदर ही उड़ते रहते हैं, उनका खुद का कोई वो भार महसूस ही नहीं कर पाते। हम आज यहां पर मैं खड़ा हूं, आप बैठे हो, क्यों हैं? क्योंकि बच्चों हम पर गुरुत्वीय बल प्रभावी है, लेकिन उन पर वो गुरुत्वीय बल को महसूस ही नहीं कर पाते। देखिए क्या होता है, कैसे होता है। अब हम आज पढ़ने वाले हैं कि उपग्रह में भारहीनता कैसे महसूस करता है वो बंदा। उपग्रह में भारहीनता, देखिए ये हमारी पृथ्वी है बच्चों, इस पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो है आर। इस पृथ्वी का जो द्रव्यमान है वो कैपिटल एम है, और पृथ्वी के केंद्र से आर दूरी पर कोई बच्चों Satellite है जो कि वहां पर इस पृथ्वी के चारों ओर क्या कर रहा है, चक्कर काट रहा है। इस जगह पर ये वाला Satellite है बच्चों, ये वाला, ये Satellite है। मान लिया इस Satellite का द्रव्यमान कितना है, जो उपग्रह है, उपग्रह का द्रव्यमान है बच्चों कितना, एम। और इस उपग्रह के अंदर एक बंदा भी है बच्चों, एक व्यक्ति भी है, ठीक है। तो इस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना है, मैं मानता हूं इस व्यक्ति का द्रव्यमान बच्चों एम डैश, एम डैश इसका व्यक्ति का द्रव्यमान है। अब क्या है कि ये उपग्रह है ना जो बच्चों, वो we not कक्षीय वेग से इस पृथ्वी के चारों ओर चक्कर काट रहा है, ठीक है। तो इस उपग्रह को पृथ्वी से बांधे रखने वाला अभिकेंद्रीय बल कहां से मिलता है? अभिकेंद्रीय बल मिलता है गुरुत्वाकर्षण बल से। तो अभिकेंद्रीय बल का मान क्या होगा? अभिकेंद्रीय बल बराबर आ जाएगा बच्चों गुरुत्वाकर्षण बल। अभिकेंद्रीय बल बराबर हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक है। अभिकेंद्रीय बल बराबर आ गया गुरुत्वाकर्षण बल के। अभिकेंद्रीय बल का मान क्या होता है? M V square upon R होता है, यही पढ़ करके आए हैं अपन, M V square upon R. लेकिन बच्चों अभिकेंद्रीय बल का मान हम ये भी लिख सकते हैं, एम द्रव्यमान गुणा वी स्क्वायर अपॉन are, ये होता है अभिकेंद्रीय त्वरण, अभिकेंद्रीय त्वरण, ठीक है। हम इसको कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं। इसका मान किसके बराबर है? गुरुत्वाकर्षण बल के बराबर, जो है G M M upon R square. जो कट रहा है उसको काट दो बच्चों, एम से एम कट आउट हुआ तो A C is equal to कितना आ गया, G M upon R square.
ठीक है, अभिकेंद्रीय त्वरण है ये। यहां तक बातें क्लियर है बच्चों। अब इसके बाद में हम बात करते हैं कि जो उपग्रह के अंदर एमडेस द्रव्यमान वाला अंतरिक्ष यात्री है उस पर बल कितने कार्य कर रहे हैं। उपग्रह में एमडेस द्रव्यमान वाले यात्री पर कार्यरत बल, इस पर बच्चों दो प्रकार के बल कार्यरत है। पहला गुरुत्वाकर्षण बल, पहला किधर कौन सा है? गुरुत्वाकर्षण बल। पहला बल तो इस पर कार्य कर रहा है गुरुत्वाकर्षण बल। अगर इसका मैं मान लिखूं बच्चों तो कितना आएगा? गुरुत्वाकर्षण बल का मान कितना आएगा? देखिए पृथ्वी और इस बंदे के बीच में बात कर रहा हूं तो जी एम पृथ्वी का द्रव्यमान और इस अंतरिक्ष यात्री का द्रव्यमान कितना है? M dash upon R square. ये किधर की ओर है? पृथ्वी के केंद्र की ओर। केंद्र की ओर किसके? पृथ्वी के केंद्र की ओर। और इस यात्री पर बच्चों एक दूसरा बल भी कार्य कर रहा है, वो है पृथ्वी के विपरीत उपग्रह के फर्श की अभिकेंद्रीय अभिलंब प्रतिक्रिया। दूसरा कार्य कर रहा है बच्चों अभिलंब प्रतिक्रिया बल, अभिलंब प्रतिक्रिया आर। देखिए ये कैसे आई, समझने वाली बात है। ये जो बच्चों लिफ्ट थी, ये लिफ्ट, इस लिफ्ट का अभिकेंद्रीय त्वरण जो है वो किधर की ओर कार्यरत था बच्चों? नीचे की ओर, पृथ्वी के केंद्र की ओर कार्यरत था। तो ये जो बल लग रहा है, या यूं को ये जो अभिकेंद्रीय त्वरण लग रहा है, जो क्रिया हो रही है, इसके एक विपरीत प्रतिक्रिया भी होगी, तो उसको मैंने नाम दिया अभिलंब प्रतिक्रिया, जो ये बंदा भी महसूस करेगा, ये जो अंतरिक्ष यात्री है ये भी महसूस करेगा। यहां तक चीजें क्लियर है बच्चों। अब यहां से अगर मैं पृथ्वी के केंद्र की ओर अंतरिक्ष यात्री पर कार्यरत कुल बल ज्ञात करना चाहूं, पृथ्वी के केंद्र की ओर यात्री पर कार्यरत कुल बल, इस पर दो ही तो बल लग रहे हैं। केंद्र की ओर बच्चों कौन सा लग रहा है? ये लग रहा है G M M dash upon R R square, ये लग रहा है। और बच्चों कौन सा बल कार्य कर रहा है यहां पर? इसके अलावा जो बल कार्य कर रहा है ना, वो है ये अभिलंब प्रतिक्रिया। ये किस किस दिशा में है? ये विपरीत दिशा में कार्य कर रहा है, तो इसको मैं माइनस लिख दूंगा। पृथ्वी के केंद्र की ओर यात्री पर कार्यरत कुल बल का मान बच्चों ये है, जो आपके बच्चों ये जो बल है ना, ये बल अंतरिक्ष यात्री को आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है। यह बल अंतरिक्ष यात्री को आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है। ठीक है, अब अंतरिक्ष यात्री के लिए अभिकेंद्रीय बल का मान क्या होगा बच्चों? वो अभिकेंद्रीय बल का मान किसके लिए पूछ रहा हूं मैं? अंतरिक्ष यात्री के लिए पूछ रहा हूं। अंतरिक्ष यात्री के लिए अभिकेंद्रीय बल का मान। ठीक है बच्चों, देखना ये मान जो आएगा ना, सबसे पहले अंतरिक्ष यात्री का द्रव्यमान कितना है, M dash into V square upon R, V square upon R. चाहे तो आप इसको we not भी लिख सकते हो क्योंकि कक्षीय वेग कितना है, V naught square upon R है। ये अभिकेंद्रीय बल है वो कहां से मिल रहा है, इस बल से मिल रहा है, G M M dash upon R square minus R, यहां से मिल रहा है। इसे मानिए बच्चों समीकरण एक। तो अब मैं लिखता हूं समीकरण एक से, समीकरण एक से बच्चों ए सी था, मैंने आपको बताया था उसकी वैल्यू किसके बराबर थी, V naught square upon R की जगह तो ऐसी लिखा था, मतलब V naught square upon R की वैल्यू कितनी है, G M upon R square. तो वैल्यू पुट कीजिए G M M dash upon R square minus R is equal to, ये देखिए यहां पर एम डैश की जगह एम डैश है, V naught square upon R की जगह कितना आ जाएगा बच्चों, G M upon R square. तो ये आ गया G M upon R square. इसको ये भी तो लिख सकता हूं, एम को इधर लिख दिया तो जी एम डैश, तो ये वैल्यू क्या बन गई, G M M dash upon R square. यहां से बच्चों अगर आर की वैल्यू मैं निकालना चाहूं तो आर को उधर लेकर के जाऊंगा, पॉजिटिव हो गया, तो ये वैल्यू क्या है, G M M dash upon R square, इसको इधर लेकर के आया माइनस का G M M dash upon R square, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, जीरो आ गई है। आर की वैल्यू क्या आ गई है बच्चों, जीरो आ गई है। तो हम कह सकते हैं कि अंतरिक्ष यात्री पर अभि-, अभिलंब प्रतिक्रिया बल शून्य है, अतः अंतरिक्ष यात्री और उपग्रह के भीतर कोई चीज भारहीनता का अनुभव करेगी। समझ, समझ में आई बात बच्चों? इस पर कोई और बल नहीं लग रहा है, अभिलंब प्रतिक्रिया बल लग ही नहीं रहा है इस व्यक्ति के ऊपर, मतलब ये मुक्त रूप से गिर रहा है, अब उसके अंदर आराम से मुक्त रूप से गिर रहा है। ये भारहीनता की स्थिति होती है जब ये वाली कंडीशंस हो जाए, उसके ऊपर कोई अभिलंब प्रतिक्रिया बल लग ही नहीं रहा। हम पर लग रहा है बच्चों, देखिए मैं यहां पर पृथ्वी पर खड़ा हूं, अब मैं नीचे क्यों नहीं गिर रहा? सबसे पहली बात तो पृथ्वी मेरे ऊपर क्या लगा रही है बच्चों, गुरुत्वाकर्षण बल, मतलब मैं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षण बल लगा रहा हूं, गुरुत्वाकर्षण के कारण उसकी ओर जा रहा हूं मैं, आकर्षण बल लग रहा है, और उसके विपरीत एक प्रतिक्रिया हो रही है जो मुझे यहां पर बैलेंस किए हुए हैं, वो प्रतिक्रिया बल मुझे बैलेंस किए हुए हैं। अगर वो ना लगेगा तो मैं बैलेंस नहीं रहूंगा, और यहां पर वो नहीं लग रहा है, इसकी वजह से वो चीजें हैं वो मुक्त रूप से वहां पर घूमती रहती है। अंतरिक्ष के अंदर जो बंदा है वो मुक्त रूप से घूमता रहता है। तो बच्चों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।